वैसे कई लोगों को बैंगन की सबजी पसंद नहीं होती है मगर बैंगन सबजी पोशक तत्वों से भरपूर होती है अगर आप भी बैंगन की सबजी को पसंद नहीं करते हैं तो आप इसके लाब जान जाएगे तो आप भी पसंद करने लगेंगे आईए जानते बेंगन के क्या लाब होते हैं यदि अगर हर सुबह बेंगन को भूंच कर और उसमें जरा सी शक्कर मिला खाया जाए तो इससे शरीर की रख्ट की कमी दूर गूती है और रख्ट प्रवाह भी अच्छा होता है अगर आपको पेट संबंधी कोई समस्या है तो बेंगन खाने से आपको पेट की समस्याओं से निजाद मिल जाएगा है आप चाहे तो बेंगन का सूप बना सकती हैं जिसमें आप स्वादा नुसार अन्य चीजों को मिलाकर सूप की गुनवत्ता को बढ़ा सकती है बेंगन हमारी तवचा के लिए भी लाबकारी होती है बेंगन खाने से शरीर डी हाइडरेशन से बचता है और हमारी तवचा हाइडरेट होती है जिससे उसमें निखार आता है शायद आप नहीं जानते होगी कि बैंगन हमारे दिल के लिए भी अच्छा क्योंकि बैंगन हमारे दिल का ख्याल रखता है और कई प्रकार की समस्याओं से बचाता है इसके साथ ही बैंगन खाने से हमारा दिमाग भी स्वस्थ होता है यह दिमाग की कोशिकाओं को free radicals से बचाता है